Hello everyone, welcome to my channel Anshu's corner. So NEET aspirants के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। NEET 2022 Examination कल यानी सेवनटीन्थ जुलाई को होने वाला है। जी हाँ, कल संडे के दिन आपका एग्जाम होने वाला है। As you already know that timing जो आपकी रहेगी वो दो बजे से लेकर के पाँच बजकर बीस मिनट तक रहेगी, ठीक है। दोपहर के दो बजे से लेकर के शाम पाँच बजकर बीस मिनट तक आपका जो एग्जाम का ड्यूरेशन है वो रहेगा, यानी थ्री आवर्स ट्वेंटी मिनट्स का ये आपका एग्जाम होगा। पेन एंड पेपर मोड के थ्रू होगा, ऑफलाइन एग्जाम होगा। ये बेसिक सी चीज़ें हैं, I hope आपको पहले से पता होंगी, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं अगर आप first time NEET exam attempt करने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। ये जो नोटिफिकेशन है ये एनटीए के offical website पर आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें मेंशन की गई हैं जिनको आपको फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि सिर्फ एक दिन बचा है आपके एग्जाम में। कहीं ऐसा ना हो कि कल आपकी कोई छोटी सी कोई मिस्टेक हो और उसकी वजह से आपको एग्जाम में आपको एंट्री ही ना मिले, Examination Hall में आपको एंट्री ही ना मिले। सो गाइज, इन सभी चीज़ों को आपको ध्यान से देखना है, पढ़ना है। तो यहाँ पर ये नोटिफिकेशन है, एग्जाम से रिलेटेड है, क्या चीज़ आपको अलाउ करनी है, करी, करी जाएगी और क्या चीज़ें अलाउ नहीं है, कौन-कौन सी, आ, वो कोविड गाइडलाइंस हैं जो आपको फॉलो करनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सो, सबसे पहले हम जानेंगे कि, अम, स्टार्टिंग में, अ, यहाँ पर हम पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले तो हमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है एडमिट कार्ड। I hope आपने डाउनलोड कर लिया होगा। NEET at the rate N T dot A C dot in पर आपको इस वेबसाइट पर जाना है। अगर नहीं डाउनलोड किया है तो कर लीजिए। एंड एटलीस्ट आपको दो कॉपी एडमिट कार्ड की डाउनलोड करनी होगी। एडमिट कार्ड जो रहेगा आपका वो चार पेज का रहेगा, ठीक है, फोर पेजेस उसमें इंक्लूडेड रहेंगे और दो कॉपी एटलीस्ट आपको एडमिट कार्ड की डाउनलोड करनी है। इसी के साथ साथ इस पर आपको, अ, फिक्स करना होगा, पेस्ट करना होगा photograph, passport size coloured passport size photograph आपको इस पर पेस्ट करनी है फोर बाई सिक्स की। एंड ये वही फ़ोटो होनी चाहिए जब आपने फॉर्म फिल किया था, तो जो फ़ोटो आपकी फर्स्ट पेज पर रहेगी ना, सेम वही फ़ोटो आपकी होनी चाहिए। अगर वो फ़ोटो सेम नहीं हुई तो आपको Examination Hall में अलाउ नहीं किया जाएगा, एंट्री नहीं दी जाएगी। सो आपको सेम फ़ोटो ही उस पर, अ, फिक्स करनी है, अ, पेस्ट करनी है। और एटलीस्ट आपको दो फोटोग्राफ अपने साथ कैरी करनी है, ठीक है। दो रख सकते हैं, तीन रख सकते हैं, तो वो आपके साथ ज़रूर रखना ही, रखनी ही होगी। तो एटलीस्ट दो कॉपी अपनी, अ, फ़ोटो की, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ की अपने साथ ज़रूर लेकर के जाएं। उसके बाद बात करते हैं कि जो सिग्नेचर, अ, अ, आपने एडमिट कार्ड पर किए थे, सेम सिग्नेचर आपके मैच होने चाहिए। जो सिग्नेचर का एक एक्स-, एक्स्ट्रा आपका जो कॉलम होगा वहाँ पर जो करने होंगे, सेम वही सिग्नेचर होने चाहिए जो आपने फॉर्म फिल करते टाइम, अ, किए थे। तो सिग्नेचर एंड फोटोग्राफ आपकी, अ, मैच होनी चाहिए, अदरवाइज आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। इसके बाद बात करते हैं हम यहाँ पर कि एडमिट कार्ड पर, अ, अपने पेरेंट्स के सिग्नेचर ज़रूर करा लें। एडमिट कार्ड पर जहाँ पर पेरेंट्स सिग्नेचर का ऑप्शन दिया हुआ है वहाँ पर आप सिग्नेचर ज़रूर करा लें। अगर आप पेरेंट्स के साथ नहीं रहते हैं, कोई भी आपके गार्जियन है, आपके गार्जियन है तो आप उनके सिग्नेचर भी करा सकते हैं, पर जहाँ पर ऑप्शन है पेरेंट्स सिग्नेचर का तो वहाँ पर आपको सिग्नेचर ज़रूर कराने हैं। इसके बाद बता दें कि 1:30 पर गेट बंद हो जाएगा आपके एग्जामिनेशन सेंटर का, तो 1:30 से पहले पहले आपको वहाँ पर पहुँचना है किसी भी हालत में। 1:30 पर एक बार गेट बंद हो गया तो फिर आपको एंट्री नहीं मिलेगी, तो आपकी जो पूरे साल की मेहनत है, स्टडी है, वो सब बेकार ना जाए। तो कुछ भी करके आपको 1 बजे तक वहाँ पहुँचना ही होगा, क्योंकि 1:30 पर यहाँ पर बिल्कुल मेंशन किया गया है कि जो गेट है एग्जामिनेशन सेंटर का वो बंद हो जाएगा। और अगर आपको अपने एग्जामिनेशन सेंटर में कोई भी डाउट है एड्रेस का किसी भी तरह का, तो आप आज ही जा कर के वहाँ चेक कर लीजिए, एक बार आप वहाँ पर विजिट कर लीजिए जो वेन्यू है, सो that ताकि कल आपको कोई परेशानी कोई दिक्कत ना हो और आप आराम से वहाँ पहुँच जाएं और 1 बजे तक आप वहाँ पर आराम से पहुँच जाएं। तो हो सके तो अगर आज आप जा सकते हैं तो एक बार आप वहाँ पर विजिट करें उस वेन्यू पर, और अगर कल ही जाना है तो टाइमली आपको अपने घर से निकलना होगा, तो इस बात का ध्यान ज़रूर आपको रखना है। साथ ही साथ आपके पास होना चाहिए must original photo ID proof, ठीक है, ये बहुत ही कंपलसरी है। पैन कार्ड हो या फिर ड्राइविंग लाइसेंस हो, वोटर आईडी हो, पासपोर्ट हो या फिर आधार कार्ड हो या अपने ट्वेल्थ क्लास का आपका एडमिट कार्ड हो या टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट हो, किसी भी तरह का आपका फ़ोटो आईडी प्रूफ है जो गवर्नमेंट की तरफ से आपको मिला हुआ है वो आपको अपने साथ कैरी करना है, ये कंपलसरी है, तभी आपको एंट्री मिलेगी। चलिए एक नज़र डाल लेते हैं क्या क्या चीज़ें आपको अलाउ है Examination सेंटर में। पर्सनल ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल, ठीक है, आपको सिर्फ अपनी ही पानी की बोतल कैरी करनी है, आप किसी और से पानी की बोतल नहीं ले सकते हैं, और जो आपकी पानी की बोतल रहेगी वो ट्रांसपेरेंट रहेगी, ठीक है। तो इस बात का खास ख्याल रखें, कोई भी कलर्ड बोतल लेके ना जाए, जो बोतल ट्रांसपेरेंट हो वही बोतल आप कैरी करके ले जाएं। इसके बाद बात करते हैं एडिशनल फोटोग्राफ्स, ठीक है, ये मैंने पहले भी बताया था, जो फोटो आपकी फॉर्म पर है, एप्लीकेशन फॉर्म पर है, जब आपने फिल किया था, सेम फोटोग्राफ आपको additional photograph at least two, two copies of passport size photograph की आपको कैरी करनी है, तो 2 कॉपी अपने साथ एक्स्ट्रा आप ले जा सकते हैं, ले जानी ही है, ये कंपलसरी है। बात करते हैं इसके अलावा आपके पास अपना पर्सनल हैंड सैनिटाइज़र भी होना चाहिए। हैंड सैनिटाइज़र के लिए आप किसी से हेल्प ना लें ड्यूरिंग एग्ज़ाम, तो आप अपना पर्सनल हैंड सैनिटाइज़र अपने साथ रखें। उसके बाद बात करते हैं आपके पास एडमिट कार्ड होना चाहिए along with self declaration with passport size photograph जो उस पर फिक्स होनी चाहिए, ठीक है। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए बात कर लेते हैं, तो जो फिजिकली डिसेबल्ड कैंडिडेट हैं उनके पास पीडब्ल्यूडी का सर्टिफिकेट होना कंपलसरी है।
इसी के साथ उनको वन आवर एग्ज़ाम एक्स्ट्रा दिया जाएगा एडिशनल। और जो स्क्राइब रहेंगे एग्जामिनेशन सेंटर से ही मिलेंगे, अपने साथ आपको लेकर के नहीं आने हैं, ठीक है। तो ये खास ख्याल रखना है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स को। अब बात करते हैं कौन कौन सी वो चीज़ें हैं जो अलाउड नहीं हैं। सो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस किसी भी तरह की हो अलाउड नहीं की जाएगी। मोबाइल फ़ोन, कैलकुलेटर, वॉचेस, आपके सनग्लासेस, इस तरह की चीज़ें अलाउड नहीं है। कोई भी ब्रेसलेट, तो इस तरह की चीज़ें आप पहन के ना जाएं, साथ में लेकर के ना जाएं, ठीक है। बात करते हैं कोविड एडवाइस जो आपको फॉलो करनी है। यहाँ पर जो मेंशन की गई हैं वो है सोशल डिस्टेंसिंग आपको मेंटेन करके रखनी है, सोशल डिस्टेंस का आपको ख्याल रखना है। एन नाइन्टी फाइव मास्क को आपको लगा करके जाना है, ये कंपलसरी है। एंड जो आपका सैनिटाइज़र है, हैंड सैनिटाइज़र है, वो अल्कोहल बेस्ड होना चाहिए, ठीक है गाइज। सो ये सारी जो डिटेल है, ये इन्फॉर्मेशन है, ये आप N T A dot A C dot in official website है जो एन टी ए की, उस पर जा कर के ये डाउनलोड कर सकते हैं, पूरा पढ़ सकते हैं, ताकि जो भी प्रिपरेशन है वो आप अच्छे से कर लें और कोई भी ऐसी चीज़ ना हो जो कल आपको परेशानी दे, दिक्कत दे। तो इन सभी चीज़ों का, इन सभी बातों का आपको ख़ास ख्याल रखना है। सो offical website आपको ज़रूर विजिट करनी है। सो, ये थी आज की वीडियो। आई होप हेल्पफुल रही होगी। वीडियो हेल्पफुल रही हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किया है तो, नए हैं चैनल पर, ताकि आपको ऐसी ही एजुकेशनल कंटेंट वीडियोस देखने को मिलती रहे। जल्दी मिलती हूँ एक नई वीडियो में। Till then bye bye and take care and all the best for your exam.